दोस्तों, बाज यानी ईगल वो पक्षी जिसकी बचपन से बड़ी मुश्किल ट्रेनिंग होती है। आमतौर पर पक्षियों के बच्चे पैदा होने के बाद कई दिन रोटी के लिए चिचियाते रहते हैं। कम से कम 1 या 2 महीने तक पक्षियों के बच्चे खाने के लिए अपनी मां पर निर्भर होते हैं, लेकिन बाज के बच्चों का बिल्कुल उलट होता है। एक बाज का बच्चा जब पैदा होता है तभी से उसकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है और ये ट्रेनिंग बहुत ही मुश्किल होती है। पैदा होने के महज कुछ ही दिनों बाद ट्रेनिंग का पहला पड़ाव शुरू हो जाता है, जिसमें मादा बाज अपने बच्चों के लिए खाना लेकर तो आती है, लेकिन वो खाना सीधा बच्चे के मुंह में नहीं डालती, बल्कि अपने घोंसले से कुछ ही दूरी पर खड़ी हो जाती है और खाना उतनी ही दूरी से उस चूजे को दिखाती है। अब बच्चा भूखा होता है और उसे उस खाने की ज़रूरत होती है, इसलिए चूजे को अपना पूरा जोर लगाकर संघर्ष करते हुए घोंसले से बाहर निकलना पड़ता है। गिरते पड़ते उसे अपनी माँ की तरफ जाना पड़ता है जहाँ खाना पड़ा होता है। इस संघर्ष में वो चूजा जख्मी भी हो जाता है, लेकिन मादा बाज का दिल नहीं पिघलता। वो तब तक घोंसले से दूर खड़ी रहती है जब तक चूजा उस तक नहीं पहुंच जाता। ट्रेनिंग के दूसरे पड़ाव में कुछ दिनों के बाद मादा बाज अपने बच्चे को पंजे में दबाकर आसमान से 10 से 12 किलोमीटर ऊंचा ले जाती है और फिर उतनी ऊंचाई से चूजे को फेंक देती है। ये उस चूजे की सबसे कठिन परीक्षा होती है। जैसे ही मादा बाज अपने चूजे को इतनी ऊंचाई से नीचे फेंकती है, बच्चे तो जैसे लोट-पोट होते हुए नीचे गिरने लगते हैं। जब वो ज़मीन से करीब 1000 मीटर की दूरी पर होता है, घबराहट में अपने पंख फैलाना शुरू करता है, लेकिन उड़ नहीं पाता और उसे एहसास हो जाता है कि अब वह मरने वाला है। लेकिन तभी मादा बाज तेजी से उस चूजे को हवा में ही अपने पंजों में दबाती है और सुरक्षित ज़मीन पर पटक देती है। मादा बाज ऐसा तब तक करती रहती है जब तक कि वो चूजा अच्छी तरह उड़ना ना सीख ले। इस तरह एक बाज की बचपन में ट्रेनिंग शुरू हो जाती है ताकि वह इस खतरों से भरी ज़िंदगी में भी सबसे शक्तिशाली बने रहे। अपने इसी सख्त प्रशिक्षण की वजह से एक बाज अपने से 2 गुना वजनी शिकार को भी उठाकर ले जा सकता है। बाज की इस ज़िंदगी से हमें भी बहुत बड़ी सीख मिलती है। दोस्तों, हम सभी अपने बच्चों को बहुत प्यार करते हैं, लेकिन हमेशा याद रहे कि प्यार के साथ उन्हें ज़िंदगी की मुश्किलों का सामना भी करना सिखाना है, ताकि वह अपना खुद का व्यक्तित्व बना सके और इस दुनिया को अपनी प्रतिभा भी दिखा सके। दोस्तों, इस वीडियो के अंत में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, ज़िंदगी जीना आसान नहीं होता, बिना संघर्ष के कोई महान नहीं होता। जब तक ना पड़े हथौड़े की चोट, पत्थर भी भगवान नहीं होता। अगर वीडियो यूज़फुल लगी हो तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए अपने चैनल vivekvalley को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.